I feel कि आपके पर्सन के अंदर कुछ ऐसे डिज़ायर्स हैं जो उन्हें बांधे हुए रखते हैं और वो चाहते हैं कि पहले इन सब से उनको छुटकारा मिल सके। व्यूअर, आप अपने पर्सन को विजुलाइज करिए और मैं आपके और आपके पर्सन के लिए कार्ड स्प्रेड करता हूँ। I feel कि आप इस कनेक्शन में ऑनेस्टी और सच्चाई चाहते हैं और आप सच में चाहते हैं कि ये कनेक्शन इम्प्रूव हो। I can see कि आप एक दूसरे से काफ़ी लंबे टाइम से दूर हो। आप दोनों के पास्ट में कुछ चीज़ें ऐसी हुई जिससे आप अलग अलग हो गए और अभी आप दोनों ही सेपरेशन के दौर से गुजर रहे हो, बट कहीं ना कहीं आपको इस कनेक्शन के बारे में ज़्यादा आइडिया है और अब आप ज़्यादा अच्छे तरीके से ओपन और ऑनेस्ट होना चाहते हैं। यहाँ आपका पर्सन पहले कमिटमेंट नहीं चाहता था, इसलिए वो दूरी बनाए हुए था और अब उन्होंने खुद को अपने पास्ट इमोशनल ट्रॉमा से हील किया है, वो भी अकेले, इसलिए वो खुद को अब काफ़ी स्ट्रांग मानते हैं। आई सी कि आपका पर्सन काफ़ी इंटेलिजेंट और स्मार्ट है, लेकिन उनके मन में काफ़ी डर थे जिनसे वो डरते थे, या यूं कह लो कि डर ने उनको कंट्रोल कर रखा था, उनकी लाइफ को आगे बढ़ने से रोका हुआ था। I feel कि आप इस कनेक्शन को काफ़ी इंपॉर्टेंस देते थे और अपने पर्सन को काफ़ी टाइम, जिससे वो खुद की फीलिंग्स को समझ पाएँ। आई सी कि आप इस कनेक्शन से मूव ऑन नहीं करना चाहते थे, लेकिन लाइफ में आगे बढ़ना चाहते थे। आपने कभी नहीं चाहा कि ये रिश्ता कभी टूटे, क्योंकि आप अपने पर्सन का एक सपोर्ट बनना चाहते थे। आई सी कि आप अपने पर्सन को अभी भी दूर से देखते हैं या उनकी खबर रखने की कोशिश करते हैं और इस उम्मीद में रहते हैं कि एक दिन आपका पर्सन आपके पास आएगा, लेकिन आपके मन में अभी भी डर है कि अगर आपका पर्सन आपके पास नहीं आया तो, और आप फ्रस्ट्रेट भी हो चुके हैं क्योंकि काफ़ी लंबा वक्त बीत गया है आप दोनों को अलग हुए, लेकिन कहीं ना कहीं आप उन सब चीज़ों से वाकिफ़ नहीं हो जो आपके पर्सन के साथ पास्ट में हुई या जो उन्होंने आपसे छुपा कर रखा, और वही एक कारण हो सकता है कि वो अब तक नहीं आए।
आई सी कि आपका पर्सन आपकी वैल्यू नहीं करता था because वो इस रिलेशनशिप को लेकर रेडी नहीं थे या कमिटमेंट देने से डरते थे। बट अब उनको ये एहसास होता है कि उन्होंने आपसे बहुत कुछ सीखा लाइफ में, बहुत सारी चीज़ें ऐसी महसूस की आपके साथ जो उन्होंने पहले कभी नहीं करी थी। एंड I can sense कि आप अपने पर्सन के साथ काफ़ी काइंड रहे थे, उनको काफ़ी समझा लाइफ में, भले ही वो थोड़े नटखट स्वभाव के थे, लेकिन आपने इस चीज़ को कभी अपने कनेक्शन में बाधा के रूप में नहीं देखा। आपने हमेशा अपने पर्सन को स्पेस दी, हमेशा उनको एनकरेज करा कि वो जैसे हैं वैसे ही रहें, फिर चाहे भले ही कई चीज़ें आपको अपसेट की हों, लेकिन आपने हमेशा अपने पर्सन को अपने से ऊपर रखा। I feel कि अब आपका पर्सन अपनी लाइफ में खुश नहीं है, उनको इस वक्त आपकी बहुत याद आती है और आपकी कमी खलती हुई प्रतीत होती है। आई सी कि अब आपके पर्सन की लाइफ में भले ही उनका करियर बहुत अच्छा चल रहा हो या जो जो चीज़ें उन्हें चाहिए थी वो मिल रही हों, लेकिन इस सब के बावजूद भी वो खुश नहीं हैं, उनको स्टिल आपकी ज़रूरत है। I get a vibe कि जब आपका पर्सन आपके साथ इस कनेक्शन में था तब वो सिर्फ खुद का सोचते थे, खुद की खुशी उनके लिए बहुत मैटर करती थी, लेकिन अब जब उनके पास खुश होने के ढेरों कारण हैं तो वो खुश नहीं हैं। I believe कि आपने अपने पर्सन को अपने ऊपर रखकर बहुत बड़ी गलती कर दी थी। आपने खुद की सेल्फ वर्थ नहीं देखी, आपने खुद की खुशियों का नहीं सोचा, इसीलिए ब्रेकअप कहीं ना कहीं ज़रूरी था आपके लिए कि आप खुद को वक्त दे पाएँ, आप खुद के लिए सोच पाएँ, खुद को इम्पोर्टेंस दे पाएँ, क्योंकि यहाँ आपका खुद से प्यार होना भी बेहद ज़रूरी है। I get a vibe कि आपके पर्सन को इस चीज़ की उम्मीद नहीं थी कि आप सीरियस हो जाओगे या ये कनेक्शन में आपकी तरफ से सच्चा प्यार उभर कर आएगा, और इसीलिए ये ब्रेकअप आपके लिए एक मौका था जिससे आप ये जान पाएँ कि आपका पर्सन कैसी फीलिंग्स रखता था, या ये सीख पाएँ कि किसी भी रिलेशनशिप में खुद को पूरी तरह से सरेंडर नहीं करना चाहिए। और आपके पर्सन के लिए भी कहीं ना कहीं ये सेपरेशन ज़रूरी था जिससे वो एहसास कर पाएँ कि जो उनकी इच्छाएं हैं वो उनको खुश नहीं रख पाएंगी। यहाँ उनकी लाइफ में एक पर्सन का होना ज़रूरी है जिसके लिए आप कुछ कर पाएँ और वो आपके लिए है। I can sense कि आप दोनों को ही सेपरेशन से जो सीखना चाहिए था वो आपने सीख लिया है, और अब आप दोनों चाहते हैं कि आप मिलें और बात करें, चीज़ों को फिगर आउट करने की कोशिश करें कि आगे आप दोनों क्या चाहते हैं। लेकिन स्टिल कहीं ना कहीं आप दोनों में से कोई एक अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने से डरता है।
आई सी यहाँ आपका पर्सन एडमिट करने से डरता है कि सब उनकी गलती थी, क्योंकि उनको नहीं पता कि अब आप कैसा महसूस करते हैं। आप अभी भी उनको लेकर वैसी फीलिंग्स रखते हैं जैसे पहले रखते थे। वो आपको यहाँ खोना भी नहीं चाहते और अपनी ही कश्मकश से लड़ते रहते हैं कि वो आपके पास अभी आए या बाद में। मैं कार्ड्स को क्लैरिफाई करता हूँ, तब तक आप प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज के लिए इस रीडिंग को लाइक कर दें और PERSONAL READING के लिए आप मुझे ऊपर दिख रहे WhatsApp number पर अप्रोच कर सकते हैं। I feel कि आपके पर्सन के अंदर कुछ ऐसे डिज़ायर्स हैं जो उन्हें बांधे हुए रखते हैं और वो चाहते हैं कि पहले इन सब से उनको छुटकारा मिल सके। आई सी कि आप यहाँ खुद को टाइम दे रहे हैं। अब आप नहीं चाहते कि आप कोई भी फैसला बिना सोचे समझे लें या अपने आप को उनके हवाले कर दें। आप चाहते हैं कि अब आपका पर्सन आपकी वैल्यू करे, आपकी रिस्पेक्ट करे और आपको अप्रिशिएट करे उन सब के लिए जो आपने उनके लिए किया था। और आई सी कि आपने यहाँ बदले में कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, लेकिन अब आप खुद को एक अलग नज़रिए से देखने लगे हैं because आपको अपनी सेल्फ वर्थ मालूम है। I can sense कि आपके कनेक्शन में आपकी फैमिलीज़ का सपोर्ट नहीं था क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि आप दोनों एक हों। हो सकता है कि आप दोनों अलग अलग बैकग्राउंड से आते हों, लेकिन अब आप दोनों का परिवार आपको यूं मायूस देखकर परेशान होता है। वो कहीं ना कहीं चाहते हैं कि आपको आपकी खोई हुई खुशी मिल जाए, क्योंकि यहाँ उनको भी एहसास है कि आप दोनों की खुशी एक दूसरे में थी और आपकी खुशी से बढ़कर अब उनके लिए और कुछ नहीं है। I get a vibe कि आपका कनेक्शन शुरुआत में इसलिए आगे नहीं बढ़ पाया क्योंकि आपके कनेक्शन में बैलेंस नहीं था, क्योंकि आप कहीं ना कहीं बेहद सीरियस थे और आपका पर्सन इस कनेक्शन को हल्के में ले रहा था और आपको ये बाद में पता चला और जैसे ही पता चला आपकी आंखें खुल गई। आप खुद से नफरत करने लगे थे कि आपने अपना इतना प्रीशियस टाइम इस कनेक्शन में क्यों इन्वेस्ट किया। आप खुद ही को कोसने लगे थे, लेकिन अब आप जानते हो कि ये आपकी एक सॉफ्ट साइड थी जो कि बहुत कम लोगों में होती है और इस चीज़ को लेकर अब आप काफ़ी प्राउड फील करते हो।
आपका पर्सन भी अब ये समझ पा रहा है कि उनको दिल वाले लोगों के साथ दिमाग से पेश नहीं आना चाहिए, क्योंकि अब उनके पास आप जैसा कोई नहीं है जो उनकी सच में परवाह करे, जो उनसे बेइंतहा प्यार करे, और वो चाहते हैं कि आपका और उनका एक रीयूनियन हो जल्द से जल्द। क्योंकि आपका पर्सन अपनी फीलिंग्स और गलतियों को एडमिट करने से डरता है या शर्माता है, इसलिए वो चाहते हैं कि कोई और उनके बिहाफ पर बोल सके, या तो उनका परिवार आपके परिवार से मिल सके या उनका कोई दोस्त आपसे बात कर सके। But one thing's for sure कि वो जल्द से जल्द चाहते हैं कि इस कनेक्शन को सफलता मिल सके। आई सी कि आप चाहते हो कि आपके पर्सन से आपकी मुलाकात हो। अब आपका पर्सन आपके लिए सच में फील करता है। आई सी कि आपका पर्सन अब पहले जैसा नासमझ नहीं रहा, अब उनको बहुत चीज़ें समझ आ गई हैं। जैसे भले ही कुछ चीज़ों को पूरा करने में मज़ा आता है, लेकिन वो मज़ा हमेशा के लिए नहीं रहता। पहले उनकी लाइफ में आपकी वैल्यू नहीं थी, लेकिन अब वो आपकी काफ़ी वैल्यू करते हैं, क्योंकि इंसान को कदर किसी चीज़ की तभी होती है जब वो चीज़ उसके हाथ से चली जाए। एंड I believe कि अब आपका पर्सन ये कभी नहीं चाहेगा कि आप उनसे कभी भी दूर हों, इसीलिए वो जल्द इस कनेक्शन को इम्प्रूव करने आएंगे। मैं ओरेकल ऑफ the fairies की मदद से यूनिवर्स से आपके लिए एडवाइस पूछता हूँ। देखते हैं यूनिवर्स आज आपको क्या एडवाइस करना चाह रहा है। प्रेशियस टाइम, ये फेरी आपको कहना चाहती है कि ये टाइम आपका जो भी जैसा भी चल रहा है, आपको ये फुली एक्सपीरियंस करके इसे अपने एडवांटेज के लिए यूज़ करना है। समय में बहुत शक्ति होती है। आज का बुरा समय आपकी लाइफ में कल के अच्छे समय की नींव की बुनियाद है। आपको खुद को ऐसी एक्टिविटीज़ में एंगेज रखना होगा इस टाइम जो आपको लाइफ में ग्रो करवाए, क्योंकि आपकी लाइफ के आने वाले समय की बुनियाद बहुत ही स्ट्रांग है। दूर रहकर भी वो आपको कितना चाहते हैं जान लो स्क्रीन पर शो हो रही है अगली tarot reading में। पेड PERSONAL READING के लिए आप मुझे ऊपर दिख रहे WhatsApp नंबर पर अप्रोच कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे दोबारा अगली tarot reading में। Till then, bless you.